सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंन किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसले लिखते हैं क्योंकि आप जब जूढ लिखना हुआ है साइकोटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसंबर 2016 में मुंबई मीरा लिखता है कि सुषान एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फरबरी 2019 को मुंबई मीरा लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषान ने सकांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डि जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशनल साइकोलोजिकल लिंचिं को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे में आस तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका ले कि जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को कांफरंट क पर उसकी emotional lynching करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको पर केस करने की कोशिश कि मगर एक महीने बाद वह गायव हो गई तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुन्यात पर खड़ा है और कभी आवाज आप ये पढ़ते हैं, चटकारे लेते हैं, कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में ये क्यों नहीं लिखा जाता है, तो ये अन्याय का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा, आपके गले में लटका मिलेगा, इसलिए जब तालियां ब तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी